राजगर जीला मुख्याले पर दो साल की बच्ची की गर्दन पर पिता नहीं बलेट चला कर उसे मारने का प्रयास किया हलाकि बच्ची के रोने के बाद पिता मोबाइल बन करके भाग गया मा खुद उस बच्ची को लेकर कोतवाली पहुची और जहां अपने ही पती के खिलाब शिकायत दर्जिकर आई बताया जा रहा है कि संकट मोचन में रहने वाले रवी कुमार ने अपनी दो साल की बच्ची तनू की गर्दन पर बलेट से हमला किया करीब 6 इंचे से जादा लंबी है बलेट चलाई गई लेकिन घाव जादा गहरा नहीं हुआ लेकिन बलेट के निसान पूरी गर्दन पर इस परश नजर आ रहे हैं पत्नी ने बताया कि उसका पती रवी आय जिन उसके साथ मार पीट भी करता है लेकिन वो कभी ठाने नहीं पहुची लेकिन इस बार तो हद ही कर दी बच्ची की जान चली जाती ऐसे में पुलिस ठाने पहुची और पुरे मामले की शिकायत करते हुए बच्ची और मा के साथ परिवार के और सदस्य भी ठाने पहुचे थे राजगर से ओंप्रकास गुप्ता की रिपोर्ट कि इनका कहना है कि मेरी बच्ची को उसके पिदाने मारा है और आए दिन सराथ पी के वह मार पी कुछ के साथ और बच्चों के साथ भी करता है अब अब बच्ची को बेट्र निकल गया और मेरे से बोला ममी पापा नहीं है काड़ दिया तो मैंने देखा तो उसको पाउडर लग रहा है और फुन निकल रहा है तो मुबल भी लेगा है मुबल छोड़के नहीं गया गर पर इस पहां है कहां है तेखते चला नहीं गया है गंगे का तेखते चला कर रहा है